नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसान आंदोलन। संसद के मानसून सत्र 19 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। इस बीच संयुक्त किसान मोर्चा ने रविवार को एक बड़ा ऐलान किया है। बता दें, एसकेएम ने कहा है कि मानसून सत्र के दौरान तीन कृषि कानूनों के खिलाफ 200 किसानों का एक समूह हर दिन प्रदर्शन करेगा। संयुक्त किसान मोर्चा ने विपक्षी सांसदों को भी चेतावनी देते हुए कहा है कि विरोधी दल के सदस्य सदन के भीतर हमारी आवाज़ उठाएँ, अन्यथा इस्तीफा देने पर विचार बनाएँ। बता दें कि केंद्र के तीन कृषि कानूनों के विरोध में 40 से ज़्यादा किसान संगठन संयुक्त किसान मोर्चा के नेतृत्व में पिछले कई महीने से प्रदर्शन कर रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के सभी जिलों में 7 जुलाई तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान मेघ गर्जन और वज्रपात भी हो सकती है। बता दें, 7 जुलाई को राज्य के उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। झारखंड में कोरोना की तीसरी लहर में करीब सात लाख बच्चे हो सकते हैं संक्रमित। कोरोना वायरस संक्रमण की संभावित लहर को लेकर देश समेत झारखंड में चर्चा तेज हो गई है। बता दें, डॉक्टर्स और एक्सपर्ट का मानना है कि तीसरी लहर बच्चों के लिए बेहतर खतरनाक साबित हो सकते हैं। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण की संभावित तीसरी लहर में करीब सात लाख बच्चे संक्रमित हो सकते हैं। इसकी रोकथाम को लेकर मंथन शुरू हो गया है। बता दें, इसी मकसद से रविवार को women's doctors wing IMA Jharkhand की ओर से एक परिचर्चा का आयोजन हेल्थ मिनिस्टर बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में हुआ। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार राज्य में 18 साल से नीचे एक करोड़ तैंतालीस लाख उनचास हजार छः सौ अस्सी की आबादी है, जिसमें पाँच फीसदी के हिसाब से सात लाख सत्रह हजार चार सौ चौरासी के संक्रमित होने का अनुमान लगाया गया है। झारखंड के सभी सरकारी एससी एसटी कर्मियों के प्रमाण पत्रों की होगी जांच। झारखंड के सरकारी कार्यालयों में कार्यरत अनुसूचित जाति और जनजाति कर्मियों के प्रमाण पत्रों की नए सिरे से जांच होगी। बता दें, भारत सरकार के आदेश के बाद राज्य सरकार के कार्मिक विभाग ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। कार्मिक विभाग ने सभी सचिव, आयुक्त और प्रमंडलीय आयुक्तों को इस संबंध में पत्र लिखा है। जांच कर इससे संबंधित दस्तावेज अपलोड किया जाएगा। सारी प्रक्रिया एक माह के अंदर पूरी करने का भी निर्देश दिया गया है। झारखंड बोर्ड मैट्रिक इंटर के अस्सी हजार स्टूडेंट का रिजल्ट हो सकता है पेंडिंग। कोरोना महामारी के कारण झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के मैट्रिक और इंटर के करीब अस्सी हजार छात्रों के रिजल्ट पर संकट मंडराने लगा है। अगर अगले दस दिनों में इन छात्रों की प्रैक्टिकल परीक्षा नहीं हुई तो इनका रिजल्ट पेंडिंग हो सकता है। बता दें, इनकी परीक्षा के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने आपदा प्रबंधन विभाग से अनुमति मांगी है।
लेकिन अभी तक इसकी इजाज़त नहीं मिली है। अगर अनुमति मिलने में देरी होती है तो ऐसे छात्र छात्राओं का रिजल्ट पेंडिंग रह सकता है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार झारखंड एकेडमिक काउंसिल को भी जुलाई में ही मैट्रिक के साथ साथ इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी कर देना है। झारखंड के स्कूलों में लड़कियों की नामांकन दर लड़कों से अधिक। भारत सरकार द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में स्कूली शिक्षा में लड़कियों की नामांकन दर लड़कों से अधिक है। वहीं स्कूलों में पढ़ने वाले कुल विद्यार्थियों में बारह पॉइंट छः सात मुस्लिम बच्चे नामांकित हैं। बता दें, राज्य के विद्यार्थियों में नामांकित कुल लड़कों में से बारह पॉइंट जीरो पॉइंट नौ मुस्लिम लड़के व कुल नामांकित लड़कियों में से तेरह पॉइंट दो छः फीसदी लड़कियाँ हैं। जारी रिपोर्ट के अनुसार अन्य वर्ग के विद्यार्थी की तरह ही मुस्लिम में भी लड़कों की तुलना में लड़कियाँ की नामांकन दर अधिक है। झारखंड के थोक खुदरा व्यापारियों को मिलेगा कर्ज। केंद्र सरकार के द्वारा व्यापारियों की वर्षों की मांग को पूरा कर दिया गया है। बता दें, व्यापारियों की मांग थी कि थोक और खुदरा व्यापारियों को भी एमएसएमई में शामिल किया जाए। इस बार वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आर्थिक पैकेज की राहत घोषणा में इन्हें भी फायदा पहुंचाया है। बता दें, एमएसएमई देश का सबसे बड़ा वर्किंग और रोटेटिंग कैपिटल सेक्टर है। साथ ही इसमें बड़ी संख्या में रोजगार का भी सृजन हो रहा है। केंद्र सरकार के इस बड़े फैसले से राज्य के लगभग 10 लाख खुदरा और थोक व्यापारियों को सीधा फायदा होगा। लाइट हाउस प्रोजेक्ट के पास बनेगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खेल मैदान व सामुदायिक भवन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को रांची में बन रहे लाइट हाउस प्रोजेक्ट के निर्माण की प्रगति की समीक्षा की और इसकी वर्तमान स्थिति से भी अवगत हुए। उन्हें ड्रोन कैमरा के माध्यम से अद्यतन स्थिति की जानकारी निर्माण करा रही कंपनी एसजीसी मैजिक्रीट के प्रतिनिधियों ने दिखाई। बता दें, ऑनलाइन समीक्षा के दौरान प्रधानमंत्री को लाइट हाउस प्रोजेक्ट में आधुनिकतम सुविधायुक्त किफायती आवास निर्माण के बारे में विस्तार से बताया गया। लाइट हाउस प्रोजेक्ट का विरोध कर रहे लोगों ने परिजनों ने स्थल पर वर्षों से हो रहे खेलकूद और शादी विवाह के संबंधित समारोह के आयोजन की जानकारी दी। इस पर सचिव ने क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप एक खेल मैदान और 500 लोगों की क्षमता वाले सामुदायिक भवन के निर्माण कराए जाने की भी घोषणा की। वज्रपात से बचने के लिए दामिनी ऐप का करें इस्तेमाल। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि मानसून में राज्य में बड़ी संख्या में वज्रपात होता है। ऐसे में लोगों को मौसम विभाग के द्वारा अलर्ट पर ध्यान देने की जरूरत है। इसके साथ ही अपने स्मार्टफोन में दामिनी ऐप रखें, इससे वज्रपात की सटीक जानकारी मिलती है। झारखंड में बावन नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ पंद्रह है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छः सौ अंठावन है। भारत में चालीस हजार एक सौ ग्यारह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख सतहत्तर हजार उन्नीस है।
Jharkhand में मिले मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो तीन, चतरा जीरो, देवघर दो, धनबाद पाँच, दुमका जीरो, पूर्वी सिंहभूम चार, गढ़वा एक, गिरिडीह एक, गोड्डा जीरो, गुमला एक, हजारीबाग एक, जामताड़ा एक, खूंटी एक, कोडरमा एक, लातेहार एक, लोहरदगा जीरो, पाकुड़ जीरो, पलामू तीन, रामगढ़ एक, रांची ग्यारह, साहेबगंज चार, सरायकेला खरसावां जीरो, सिमडेगा दस, पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज मिले हैं। Jharkhand में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची 101, पूर्वी सिंहभूम 60, हजारीबाग 33, बोकारो 32, धनबाद 25, रामगढ़ 8, पश्चिमी सिंहभूम 16, कोडरमा उन्नीस, पलामू 15, देवघर 31, गुमला 30, गिरिडीह ग्यारह, लातेहार 22, खूंटी नौ, सरायकेला खरसावां अठारह, सिमडेगा चौरासी, गढ़वा उन्नीस, लोहरदगा चौदह, चतरा चौदह, गोड्डा अठारह, जामताड़ा तेईस, साहेबगंज पच्चीस, दुमका तीस, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं। लोहरदगा में पीएलएफआई के दो उग्रवादी गिरफ्तार। लोहरदगा जिले की भंडरा थाना पुलिस ने विकास योजना में दहशत फैलाने वाले पीएलएफआई के दो उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, भंडरा थाना क्षेत्र के नंदिनी जलाशय में पुल निर्माण के दौरान फायरिंग करने, मजदूरों के साथ मारपीट व लेवी मांगने, पीएलएफआई के नाम का पर्चा चिपकाने के मामले में पुलिस को तीन साल से इनकी तलाश थी। बता दें, दोनों उग्रवादियों को भंडरा थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया है। इसकी जानकारी भंडरा थाना प्रभारी अभिषेक तिवारी ने दी। खूंटी जिला की 11 साल की आदिवासी बच्ची ने शुरू किया शिक्षा प्रेमियों की पाठशाला। Jharkhand में खूंटी जिले के लोधमा चंदापारा गांव में रहने वाली 11 साल की आदिवासी बच्ची दीपिका मिंज टीचर बन गई है। बता दें, गांव में दीपिका खुद से छोटे उम्र के बच्चों को रोजाना दो घंटे अंग्रेजी और गणित पढ़ाती है। गांव के बच्चे दीपिका को टीचर दीदी भी बुलाते हैं। बता दें, दीपिका खुद सातवीं क्लास में पढ़ती है। गांव के जिस चबूतरे पर बच्चे पढ़ते हैं, दीपिका ने उसका नाम शिक्षा प्रेमियों की पाठशाला रखा है। अभिभावक संघ ने मीडिया से सहयोग का आग्रह किया। सात वार सात गुहार कार्यक्रम के तहत झारखंड अभिभावक संघ ने रविवार को विभिन्न मीडिया हाउस के समक्ष समर्थन व सहयोग को लेकर मीडिया कर्मियों से वर्चुअल संवाद स्थापित किया। संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ समाज के हर वर्ग के लोगों के समर्थन की जरूरत है। इसे लेकर मीडिया से आंदोलन में सहयोग का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि मीडिया का रोल इस मामले में काफ़ी अहम हो जाता है। अभिभावकों की परेशानी मीडिया के जरिए सरकार तक पहुंचनी चाहिए। इससे हमें भी आंदोलन में बल मिलेगा। पुलिस मुख्यालय का निर्देश, जनप्रतिनिधियों के साथ शिष्टाचार से आए पेश। Jharkhand Police मुख्यालय ने एक दिशा निर्देश जारी कर जनप्रतिनिधियों के साथ शिष्टाचार से पेश आने का आदेश दिया है। सभी आईजी, डीआईजी, जिलों के एसएसपी और एसपी को भेजे गए निर्देश में यह बताया गया है कि पुलिस जनप्रतिनिधियों की शिकायतों पर त्वरित संज्ञान लें।
अगर कोई मामला उनके द्वारा उठाया जाता है तो यथाशीघ्र नियम संगत एवं विधि सम्मत कार्रवाई कर उचित सहयोग दे। मतलब है कि महगामा की विधायक दीपिका पांडे सिंह ने राज्य में दो तरह का कानून चलाने और पुलिस प्रशासन पर बेवजह परेशान करने का आरोप लगाया है। बताया गया है कि कांग्रेस विधायकों पर सरकारी कामकाज में बाधा पहुंचाने का आरोप लगाकर केस किया जा रहा है। साइकिल के लिए छात्रों के अकाउंट में भेजी जाएगी राशि। सरकारी विद्यालयों में कक्षा आठ में पढ़ने वाले सामान्य कोटि के छात्र छात्राओं को साइकिल के लिए राशि उनके अकाउंट में भेजी जाएगी। इसके लिए सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वह विद्यार्थियों की अकाउंट संबंधी जानकारी सहित संपूर्ण विवरण उपलब्ध कराए। बता दें, जिला शिक्षा पदाधिकारी ने इस बाबत पत्र जारी किया है। पत्र में कहा गया है कि छात्र छात्राओं को साइकिल के लिए डीबीटी के माध्यम से पैंतीस सौ रुपये प्रति छात्र राशि दी जानी है। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर sthaniya niti की मांग। sthaniya niti 1932 के खतियान के आधार पर करने की मांग को लेकर ट्विटर में अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें मुख्यमंत्री Hemant Soren को राज्य के युवाओं के द्वारा लगातार ट्वीट की जा रही है। शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए खुलेंगे चार सौ बावन एकलव्य विद्यालय, अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने रविवार को पूर्वी सिंहभूम जिले के धालभूमगढ़ के घोड़ादुआ एवं गुड़ाबादा के हथिया पाटा में बनने वाले एकलव्य विद्यालय का शिलान्यास किया। इस क्रम में केंद्रीय मंत्री के साथ झारखंड सरकार के कल्याण एवं परिवहन मंत्री चंपई सोरेन, सांसद विद्युत वरण महतो, घाटशिला के विधायक रामदास सोरेन उपस्थित थे। बता दें, शिलान्यास स्थलों पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जनजातीय क्षेत्रों में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में चार सौ बावन एकलव्य स्कूल खोलने का निर्देश दिया है। कोल इंडिया में कंपनी सेक्रेटरी के आठ पदों पर वैकेंसी। कोल इंडिया ने जनरल मैनेजर से सीनियर मैनेजर स्तर तक आठ कंपनी सेक्रेटरी के पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। इन पदों के लिए 29 जुलाई 2021 तक आवेदन किया जा सकता है। बता दें, एक व्यक्ति सिर्फ एक पद के लिए आवेदन कर सकता है। इन पदों पर आवेदन के लिए उम्मीदवार के पास किसी भी यूनिवर्सिटी से स्नातक के साथ साथ आईसीएसआई के एसोसिएट या फेलो के साथ कंपनी सेक्रेटरी योग्यता होनी चाहिए।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.